क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बारह, सेंट्रल डोग्मा, सेंट्रल डोग्मा क्या है? What is central dogma? ये क्वेश्चन नंबर बारह है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सेंट्रल डोग्मा में अनुवांशिक सूचना का प्रवाह डीएनए से एमआरएनए की ओर ट्रांसक्रिप्शन द्वारा होता है। सेंट्रल डोग्मा में अनुवांशिक सूचना का प्रवाह डीएनए से एमआरएनए की ओर ट्रांसक्रिप्शन द्वारा होता है। फिर इस सूचना का प्रवाह एमआरएनए से पॉलीपेप्टाइड चेन के निर्माण में ट्रांसलेशन द्वारा होता है। यहाँ पर हम बात करते हैं डीएनए से, तो डीएनए से ट्रांसक्रिप्शन के द्वारा एमआरएनए की ओर होगा सूचना का प्रवाह, और एमआरएनए से ट्रांसलेशन के द्वारा पॉलीपेप्टाइड यानी प्रोटीन के की ओर जो है चेन का निर्माण करेगा। तो ये यहाँ पर रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन भी होता है। ओके, तो ये आप ध्यान में, दूसरे शब्दों में कहा जा सकता है कि चार अक्षर डीएनए की भाषा का ट्रांसक्रिप्शन द्वारा चार अक्षर एमआरएनए को भेजा जाता है, फिर इसे बीस अक्षर वाले भाषा में ट्रांसलेशन कर प्रोटीन संश्लेषण कराया जाता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन नंबर तेरह, प्रतिकरण एवं प्रतिलेखन में क्या अंतर है? प्रतिकरण और प्रतिलेखन में हमें अंतर लिखना है। तो यहाँ पर बात करते हैं what is difference between replication and transcription. प्रतिकरण को द्विगुणन भी कहते हैं, प्रतिकरण को हम द्विगुणन भी कहेंगे। इसमें डीएनए के अणु की ठीक प्रतिलिपि यानी कॉपी टेम्पलेट विधि द्वारा तैयार की जाती है। प्रतिकरण यानी कि रिप्लिकेशन में डुप्लीकेट कॉपी किया जाता है, जबकि प्रतिलेखन में यानी कि ट्रांसक्रिप्शन में अनुवांशिक सूचनाओं का डीएनए से एमआरएनए में स्थानांतरण होता है। तो यानी कि हम ट्रांसक्रिप्शन में हमें अनुवांशिक सूचनाओं का डीएनए से एमआरएनए में स्थानांतरण होगा, और रिप्लिकेशन में हमें जो डीएनए के अणु होंगे ठीक उसी प्रकार का एकदम कॉपी टू कॉपी बना देंगे टेम्पलेट विधि द्वारा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन नंबर चौदह।